श्री गनेशा इनम्हा नमस्काल दोस्तों कैसे हैं आप मैं हूँ चिराग दारुवाला और आज से हम एक नए शो की शरुवात कर रहे हैं ये एक वीकली शो रहेगा और इसमें हम बात करेंगे के आने वाला समय आपका कैसा रहेगा फाइनेंस में कैसा रहेगा प्रॉपर्टी में कैसा रहेगा हेल्थ में कैसा रहेगा दूसरा हम आपको ये अग्रह करेंगे के आप हमारे साथ इस शो में हर वीक जुडिये आपको जरूर से लाब होगा आज का एपिसोड में हम बात करेंगे के मे 8 से मे 14 का समय कैसा रहेगा कोई भी इंसान कभी भी पीछे नहीं कर सकता यानि कि मन में पॉजिटिविटी रखिए सिचुएशन कोई भी हो आपको कोई भी प्रकार की तकलिफ नहीं होगी अब हम शरुआत करेंगे पहली राशी की मेश राशी आपके अटके हुए काम अगर आप कोई गवर्मेंट टेंडर का काम करते हैं कोई कॉंट्रेक्ट का काम करते हैं तो यह चीज अच्छानक आपको मिल सकती है दूसरा अगर आप इंवेस्टमेंट करना चाहते हैं शेर बराबर नहीं है पर फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो 100% में से 20% करें आपको उसका success ratio थोड़ा अच्छा मिलेगा बट 100-100 टका मत करिएगा आपको थोड़ा नुकसान हो सकता है येस दूसरी चीज अगर आप किसी के साथ jointly व्यपार करना चाहते हैं भागीदारी में बिजनेस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये समय ठीक नहीं है यानि कि कोई भी प्रकार का decision आप मत लीजिए खाली लक्ष्मी को आने दीजिए अब हम बात करेंगे व्रिशब राशी की गनेश जी कहते हैं कि जो लोग विदेश जाना चाहते हैं जो लोग विदेश जाके कुछ व्यवसाय करना चाहते हैं उनके लिए ये समय बहुत ही अच्छा है दूसरा जो लोग केमिकल के व्यवपार के साथ जूड़े हुए हैं जो लोग फूड इंडस्ट्री के साथ जूड़े हुए हैं उनके लिए भी ये सफता बहुत ही अच्छा है खाली आपको मन में एक प्रोवब रखना है आपको मन में एक English में sentence है Now or Never अभी नहीं तो कभी नहीं दूसरा अगर आप कोई कानूनी मामलों में Income Tax हो गया, GST हो गया कोई भी Government चीजों में फसे हुए है तो उसके लिए भी ये हफता बहुत ही अच्छा है गनेजी कहते हैं कि Jupiter is the planet of good luck and prosperity यानि कि Jupiter आपको एक success ratio देगा एक prosperity की तरफ ले जाएगा यानि कि व्रिशब राशी वालों के लिए ये हफता बहुत अच्छा है मिथुन राशी वालों, अगर आप सोच रहे हैं कि हमें कुछ property लेनी है कहीं पे investment करना है joint venture करना है तो ये हफता आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा है आपको शिवजी भगवान की अराधना करनी है Every Monday आपको ये बुलना है ओम नमः शिवाय 51 times अगर आप ये recite करेंगे और आप positively जाएंगे आप ये गिनलीजी आपका काम होगा दूसरा अगर आप विदेश संबंदित कुछ export करना चाते हैं या import करने का काम कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये हफता बहुत अच्छा है खाली मन में आपको ये चीज रखनी है कि मुझे ये चीज करनी है कोई भी प्रगार की negativity आपको नहीं रोक पाएगी यानि कि मिथून राशी वालों आपके लिए हफता बहुत अच्छा है अब हम बात करेंगे करक राशी की गनेश जी कहते हैं कि ये हफता आपको थोड़ा सावधानी से रहना होगा पती पतनी के बीच में मन मुटाओ हो सकता है और वो मन मुटाओ आपको कही न कहीं mentally depression में लाएगा और depression means no पैसा, no power, no money यानि कि आपको अपने partner को थोड़ा खूश रखना पड़ेगा दूसरा, अगर आपका कोई भी प्रकार का dispute चल रहा है अपने partner के साथ, partner means business partner के साथ तो ये हफता उसके लिए बहुत ही अच्छा है आपके clients के साथ जो dispute चल रहे हैं लेन देन में कुछ dispute चल रहे हैं तो उसके लिए भी ये हफता बहुत अच्छा है थोड़ा सा मगज को शान्त रखके decision लीजिए 100% आपको सफलता मिलेगी अब हम आते हैं C राशी पे C नाम से ही आपको पता चल जाएगा share यानि कि ये हफता आपको share बनके रहना है कोई इंसान आपको कितना भी डराए आपको cheat करने की भी कोशिश करे आपको cheat नहीं होना है कोई भी प्रकार का financial decision आपको नहीं लेना है हाँ अगर आप mutual fund में investment करना चाहते हैं आप सोचते हैं कि bank में fixed deposit रख दू कुछ पैसा आपके पास पड़ा है उसको कहीं invest कर दू तो mutual fund अच्छा है fixed deposit अच्छा है बट आपका पैसा आपके पास रहना चाहिए आपके अंडर में रहना चाहिए तो safely आपको खेलना है आपको कोई भी प्रकार का बड़ा risk नहीं लेना है अब हम आते हैं कन्या राशी पे गनेश जी कहते हैं कि जो लोग नौकरी कर रहे हैं वो लोग सोच सकते हैं कि ये हफ़ते कोई प्रकार का आपको promotion मिले अगर आप job change करने का planning कर रहे हैं तो आपको ये हफ़ते उसके बहुत अच्छे chances मिलेंगे अगर आप 3 जगा apply करेंगे तो आप ये कह सकते हैं कि 2 जगा आपको 100% promotion भी मिलेगा अच्छा package भी मिल सकता है यानि कि job seekers और जो current job कर रहे हैं वो change करना चाते हैं तो उसके लिए ये हफता बहुत बैतरीन है अगर आप business कर रहे हैं और अगर आप अपने व्यापार को बढ़ाना चाते हैं तो उसके लिए भी ये हफता बहुत अच्छा है अब हम बात करेंगे तुला राशी की अगर आप rent पे रहे रहे हैं आपको नए घर में shift होना है तो उसके लिए ये हफता बहुत ही अच्छा है दूसरा जो लोग medical field से जुड़े हैं जो लोग scientist है उसके लिए काफी अच्छा है क्यूं क्यूंकि वो लोग कुछ नए invention कर सकते हैं कुछ नए projects ला सकते हैं यानि कि सपने साकार करने के लिए ये हफता बहुत ही अच्छा है दूसरा अगर आप कोई वाहन खरीदना चाते हैं टूविलर खरीदना चाते हैं गाड़ी खरीदना चाते हैं तो उसके लिए भी ये हफता बहुत ही अच्छा है अब हम बात करेंगे वरिशिक राशिकी गनेश जी कहते हैं कि जो लोग शेर बजार के व्यवसाई के साथ जुड़े हैं जो लोग ट्रेडिंग का काम करते हैं उनके लिए ये हफता बहुत ही अच्छा है और दूसरा कोई भी कार्याप करते हैं कोई भी प्रकार का इंवेस्टमेंट करते हैं कोई नए क्लाइंट साते हैं तो एक मैं आपको शब्द बोलूँगा सस्पेंस ये शब्द आपके अंदर रखिएगा यानि कि पहले से किसी को भी न बताईए अगर आपने अपने डिसीशन आपने अपने थौट्स किसी को ब गनेश जी कहते हैं धनू राशी यानि क्या धनू मिन्स धन यानि की धन के लिए यह हफता बहुत अच्छा है पर आपको गनेश जी की आराधना करनी है ओम गनेशाय नम्हा इसको आप 101 बार रिसाइट करें जो लोग चार्टर्ड अकाउंटन्स है एंजीनियर्स है फाइन सब्सक्राइट में जौब करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है क्यों कि पैसे की आवर जवर बहुत बढ़िया रहने वाली है और मैं असा मानता हूं कि जब पैसे की आवर जवर रहती है तो आपको कहीं न कहीं उसका सक्सेस रेशियो उसका पार्ट मिलता ही है यानि कि कमिशन के लिए भी ये हफ्ता बहुत ही अच्छा है अब हम बात करेंगे मकर राशी की आपके साथ कुछ लोग गलत करने का विचार कर सकते हैं उसकी कोशिश कर सकते हैं यानि कि आपको थोड़ा सावधान रहना है शनी आपको ये बताता है कि आपको कस्ट मिल सकते हैं बट अगर आप थोड़ीक सावधानी रखेंगे तो आपको कोई भी प्रकार की कोई भी दिकत नहीं होगी दूसरा अगर आप कोई भी प्रकार का investment करने का सोच रहे हैं business planning and expansion का सोच रहे हैं या कोई नया business का सोच रहे हैं तो ये हफता आपके लिए बहुत अच्छा है सोमबा से उसकी शरुवात करें आपको शिवजी भगवान की आराधना करनी है और साथ साथ में हनुमान जी की भी अराधना करेंगे तो आपको बहुत ही मजाएगा अब हम बात करेंगे कुम्ब राशी की गनेश जी कहते हैं कि जो लोग सोना चांदी का व्यापार करते हैं या जो लोग ओनलाइन ट्रेडिंग करते हैं सोना चांदी की उनके लिए बहुत ही बैतरीन है सोने का भाव उपर नीचे रहेगा बट आपका माइंड आपको सही जगत से पे इन्वेस्टमेंट करवाएगा दूसरा अगर आप कंसल्टन्सी वाला व्यापार करते हैं तो उसके लिए भी ये हफता बहुत ही अच्छा है आपको शुक्रवार को येस शुक्रवार को आपको लक्ष्मी जी की आराधना करनी है अगर आप लक्ष्मी जी की आराधना करेंगे तो आपको अच्छा पैसा मिलेगा आपका ग्रोथ होगा आपको प्रोस्परिटी मिलेगी अब हम बात करेंगे लाश्ट राशी यानि की मीन राशी की मीन राशी वालों को ये हफते खली लेना है यानि की बटोरना है जाने नहीं देना है अगर आप कुछ विदेश जाना चाहते हैं कोई शौपिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम आपको बताएंगे कि आप रुक जाएं कोई भी प्रकार का डिसीशन मत लीजिए जितना आपके पास आ रहा है उसको आने दीजिए लक्षमी माता आपको बहुत अच्छा ग्रोथ देंगी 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 और साथ में आपको विश्णु जी की भी अर अब हम लाश्ट में आपको यही कहना चाहते हैं ये सभी राशी वाले ध्यान से सुने कि आपको रवीवार को सूरिय भगवान की आराधना करनी है और एक मंतरा रिसाइट करना है ओम रिम सूरिय नम्ह ये 51 बार आपको रिसाइट करना है सूरिय भगवान को जल चड़ाना है एक मुखी रुद्राक्ष पहनिये इससे आपको थोड़ा पावर मिलेगा प्लस जो भी अडचन है जो भी आपके आसपास नेगिटिविटी है वो धीरे धीरे दूर होगी जो भी भगवान में मानते हैं उनकी आराधना करें एक सची श्रद्दा रखें आप कभी भी पी झाल